Hello student, welcome to my YouTube channel Excellent Success Group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे class 11 में चैप्टर 3 ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का इंट्रोडक्शन। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.1 के बारे में, जो इसके अंदर बेसिक चीज़ें यूज़ हुई हैं उनके बारे में। तो सबसे पहला वर्ड हमारा आता है ट्रिग्नोमेट्रिक। ट्रिग्नोमेट्रिक होता क्या है? The word trigonometry is a derived from the Greek word. ये जो ट्रिग्नोमेट्री लिया गया वर्ड है ये ग्रीक वर्ड से बना लिया गया है, जिसमें दो वर्ड से मिलकर बना ये जो वर्ड है trigonometry, trigonon and metron. That mean measuring the side of a triangle and angle. यानी कि कोई भी ट्रायंगल हो, चाहे वो एक्यूट एंगल ट्रायंगल हो, ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल हो या राइट एंगल ट्रायंगल हो, इसकी जो साइड होती हैं 1 2 3, इन तीनों का मेजरमेंट करना और दो साइडों बीच में बनने वाले एंगल को, इनको मेजर करना, ठीक है, वही क्या कहलाता है हमारा ट्रिग्नोमेट्री कहलाता है। ट्रिगन मतलब हमारा ट्रायंगल और मैटर मतलब उसको मेजरमेंट करना, किसको, ट्रायंगल की साइड को और उसके एंगल को मेजर करना, क्या कहलाता है, ट्रिग्नोमेट्री कहलाता है। इसके बाद में देखो, angle is a measured of rotation of given ray. यानी एंगल जब बनता है वो रोटेशन से बनता है, चाहे वो क्लॉकवाइज हो या एंटी क्लॉकवाइज हो, ठीक है। रोटेशन मतलब जैसे मैं अभी आपको बताऊंगा कि हमारी कोई लाइन है, ये रोटेट होना शुरू करती है किसी एक फिक्स पॉइंट को, जिसको हम वर्टेक्स मानेंगे, यहाँ से ये टर्न होकर अगर यहाँ पहुँच जाती है, इनके बीच में बनने वाले एंगल को हम मेजर करते हैं ट्रिग्नोमेट्री की हेल्प से, ठीक है। Measure of rotation of a given ray about its end point, the original ray is called the initial side and the final position of the ray is called terminal side of the angle. जैसे मैंने यहाँ पे आपको समझाने के लिए फिगर बना रखी है, यहाँ ये जो मेरी लाइन है ये मेरी फर्स्ट रे है, ठीक है, इसे हम बोलेंगे इनिशियल लाइन। अगर मेरी लाइन ये टर्न करती है कैसी, एंटी क्लॉकवाइज, और जहाँ पर जाकर रुक जाती है, जो रुकेगी जहाँ फाइनल पोजीशन पर रुकेगी वो हमारी टर्मिनल साइड होगी, जहाँ शुरुआत करेगी वो हमारी इनिशियल साइड होगी। और जिस एक कॉमन पॉइंट पे ये पॉइंट रुका रहेगा, यानी कि इस तरीके से रोटेट रहेगी, ये पॉइंट हमारा फिक्स रहेगा, जो फिक्स पॉइंट होगा वो हमारा क्या कहलाएगा, वर्टेक्स कहलाएगा। इनके बीच में बनने वाले एंगल को हम क्या कहेंगे, थीटा। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज चलती है तो पॉजिटिव थीटा से रिप्रेजेंट करेंगे, और ये क्लॉकवाइज चलती है इस तरीके से तो हम इसको नेगेटिव थीटा से रिप्रेजेंट करेंगे। ये इनिशियल are रहेंगी, ये हमारी टर्मिनल साइड रहेगी, और जिस कॉमन पॉइंट पे दोनों जगह सेम रहेंगी वो हमारा कौन होगा, वर्टेक्स होगा, ठीक है। अगर क्लॉकवाइज चलते हैं तो एंगल नेगेटिव में जाएगा, और अगर एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं तो हमारा एंगल पॉजिटिव में रहेगा, ठीक है, जिसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हम किसी भी फिगर को या एंगल को चार क्वाड्रेंट में बांट लेते हैं, first, second, third and fourth. अगर हमारी ये इनिशियल लाइन है यानी कि रेड लाइन, अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चले इस तरीके से तो एंगल हमारे क्या बनेंगे, पॉजिटिव में शो करेंगे, और अगर हम इस तरीके से हाँ इसकी क्लॉकवाइज चलते हैं, यानी कि तो हमारे एंगल किस में रहेंगे, नेगेटिव में, चाहे वो माइनस का 60 डिग्री हो, 100 डिग्री हो, 120 डिग्री हो, सारे के सारे कौन रहेंगे, नेगेटिव में रहेंगे। इसके बाद आता हमारा एंगल मेजरमेंट। एंगल को हम दो तरीके से मेजर करते हैं, पहला आता है डिग्री, दूसरा आता है रेडियन। ठीक है, पहला है डिग्री, दूसरा है रेडियन। अब देखो हम वन बाय वन करके इनके बारे में पढ़ेंगे। पहले पढ़ेंगे डिग्री के बारे में। देखो हमें ये तो मालूम है कि पूरा एक कंप्लीट जो सर्कल लगता है, ठीक है, पूरा एक कंप्लीट सर्कल 360 डिग्री का एंगल बनाता है। जब हम किसी सर्कल को कंप्लीट कर लेते हैं, पूरा एक राउंड बना लेते हैं, तो वो 360 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो इसका मतलब कि एक कंप्लीट रिवोल्यूशन बराबर हुआ 360 डिग्री के। ठीक है, यानी कि 360 डिग्री बराबर होगा एक कंप्लीट रिवोल्यूशन की, ठीक है। अगर इसके साथ में कुछ भी नहीं है तो 1 तो मैं मान सकता हूँ, 1 डिग्री 1 को इससे मल्टीप्लाई करो, फ़र्क थोड़ी नहीं पड़ेगा। तो ये मल्टीप्लाई में 360 है, दूसरी तरफ जाएगा, किस में आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। तो यानी कि 1 डिग्री बराबर होगा 1 अपॉन में 360 कंप्लीट रिवोल्यूशन की, कंप्लीट रिवोल्यूशन की। ठीक है, तो यहाँ मैंने लिख दिया कि 1 डिग्री हमारा बराबर होगा कि 300, यहाँ इस पूरे कंप्लीट सर्कल का 360वां हिस्सा होगा, 1 डिग्री होगा। अब जैसे कि हमने एक छोटा सर्कल लिया तो इसके एंगल को तो हम चलो मेजर कर लेंगे इस तरीके से कि भाई 60 डिग्री है, 30 डिग्री है, 40 डिग्री है। अगर वहीं पर यही सर्कल हमारा और बड़ा होता, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता, जैसे हमारा रूम हो गया या हमारे रूम से भी ज़्यादा बड़ा सर्कल बन गया, अब उसको फिर हमारी जो साइड होती, जैसे मान लो इस तरीके से हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर 1 डिग्री का मतलब कितना होता है, इतना होता, लेकिन जैसे जैसे मेरा सर्कल बड़ा होता जाता तो ये एंगल भी क्या होता, बड़ा होता चले जाता हमारा। तो अब इसके एंगल को मेजर करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो फिर हम जो भी हमारा एंगल होगा 1 डिग्री होता है, इसको फिर हम 60 पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो इसीलिए हमारा 1 डिग्री बराबर होगा 60 मिनट के। और इसको हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, इस तरीके से 60 के ऊपर इस तरीके से छोटा सा डैश लगा देंगे, रिप्रेजेंट करेगा 60 मिनट को। फिर अगर सर्कल और काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया, ठीक है, काफ़ी बड़े प्ले ग्राउंड में हो गया, तो फिर हमारा जो यही 1 मिनट होगा इसी को हम फिर 60 पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो 1 मिनट डिवाइड हो जाएगा 60 सेकंड के अंदर, जिसको हम डबल डैश से शो कर देंगे यहाँ पे कि 1 मिनट बराबर होगा 60 सेकंड के इक्वल होगा, ठीक है। ये तो हमारा था डिग्री में एंगल मेजरमेंट। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि 1 डिग्री बराबर होगा 1 अपॉन में 3/60 पार्ट के होगा पूरे कंप्लीट रिवोल्यूशन की, और पूरे कंप्लीट रिवोल्यूशन किसके बराबर होगा, 360 डिग्री के बराबर होगा। वहीं पर बात कर लेते हैं रेडियन की, कि रेडियन में एंगल को किस तरीके से मेजर करते हैं। तो रेडियन में एंगल बनाने के लिए हम ये एज्यूम करते हैं कि जो हमने सर्कल बनाया है इसकी जो रेडियस है वो भी हमारी 1 यूनिट होगी, इसकी लेंथ ऑफ आर्क होगी वो भी हमारी 1 यूनिट होगी। जब रेडियस और लेंथ ऑफ आर्क हमारी 1 यूनिट होती है तो इसमें बनने वाला जो एंगल होगा ये भी हमारा क्या होगा, 1 रेडियन ही होगा। और रेडियन को हम किस तरीके से लिखते हैं, 1 के ऊपर छोटा सा सी बना देना, ये हमारा कौन होगा, रेडियन होगा, ठीक है। 1 रेडियन इक्वल होगा Angle subtended by an arc of a unit length, unit मतलब एक ही 1 यूनिट ही होनी चाहिए, वो यूनिट चाहे 1 सेंटीमीटर हो, 1 मीटर हो, किलोमीटर में कोई भी यूनिट हो सकती है वो। At the centre of the unit circle, unit circle में बना गया कोई भी एंगल वन रेडियन होगा कब, जब उसकी रेडियस भी 1 यूनिट होगी, लेंथ ऑफ आर्क भी 1 यूनिट ही होगी। अगर इसी कंसेप्ट को अगर हम यूज़ करें, ठीक है, अगर ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलता है तो हम इसको पॉजिटिव से दिखाएंगे, और सेम टू सेम वही लॉजिक है, अगर क्लॉकवाइज चलता है तो इसके एंगल को हम नेगेटिव से शो करेंगे। ठीक है, आर्क ऑफ लेंथ हमारी 1 यूनिट रहेगी, उसमें भी 1 यूनिट रहेगी, चाहे हमारा क्लॉकवाइज चले या एंटी क्लॉकवाइज चले। अब हमने देखा कि 1 यूनिट होने पर रेडियस हमें कितना देती है, 1 रेडियन एंगल देती है, यानी कि 1C। ठीक है, 2 यूनिट होने पर, अब देखो ये 1 2 3 4 5 जितने भी नंबर है सारे के सारे कौन होते हैं, हमारे रियल नंबर होते हैं। अब रियल नंबर को हम रेडियन क्यों मेजर करते हैं, इसके पीछे मैं आपको अभी आगे कंसेप्ट बताऊंगा। 2 यूनिट है बराबर है 2 रेडियन के। इसी तरीके से अगर यहाँ पर 2 यूनिट की जगह 2 पाई कर दिया जाए, कितना कर दिया जाए, 2 पाई कर दिया जाए, तो हमारा एंगल कितना बनेगा, 2 पाई रेडियन बनेगा। वहीं पर अगर ध्यान से देखा जाए जो कंप्लीट सर्कल होता है, ठीक है, ये वाला जो सर्कल है इसकी आउटलाइन जो होती है इसके, जिसे बोलते हैं हम सरकमफ्रेंस। तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है 2 पाई आर. इसकी जो ये आउटलाइन है इसको क्या कहते हैं, 2 पाई आर कहते हैं। और हमने यहाँ पर रेडियन के एंगल मेजर करने के लिए क्या लिया है कि जो रेडियस हमारी वो कितनी है, 1 यूनिट है। तो आर की जगह अगर हम 1 रख दें तो हमारा जो ये सरकमफ्रेंस होगा उसका कितना होगा, 2 पाई होगा। ठीक है, कितना होगा, 2 पाई। और 2 पाई यानी कि इसके कंप्लीट एक रिवोल्यूशन लग जाता है हमारा। 2 पाई का मतलब क्या हुआ, पूरा हमने इसका एक रिवोल्यूशन कर लिया। एक रिवोल्यूशन हमने ऊपर पढ़ा था कि वो 360 डिग्री के बराबर होता है, और 2 पाई उसकी यूनिट होने पर, लेंथ ऑफ आर्क होने पर वही इसका एंगल बनाया कि कितना, 2 पाई रेडियन। दोबारा ध्यान से सुने और समझे। देखो यहाँ पर 1 यूनिट इसका एंगल है 1 रेडियन, तो यहाँ पर लेंथ ऑफ आर्क भी कितनी है, 1 यूनिट ही है। अगर यहाँ पर मैंने 2 यूनिट लिया तो एंगल कितना बनेगा, 2 रेडियन बनेगा। तो इसी तरीके से मैं इसको बनाता गया बनाता गया, तो मैंने इसका जो length of arc 2 pi unit ली है तो इसका एंगल भी क्या बनेगा, 2 पाई रेडियन बनेगा। और 2 पाई का मतलब क्या हो गया, इसकी पूरी की पूरी आउटलाइन हो गई। क्यों? क्योंकि ये पूरा सरकमफ्रेंस कितना होता है, 2 पाई आर होता है। यहाँ पर रेडियस की कितनी है, 1 यूनिट है। तो रेडियस की जगह अगर मैं 1 रख दूँ तो हमारे कितने बनेंगे, 2 पाई यूनिट होगी। और 2 पाई का मतलब कितना हुआ, 2 पाई रेडियन हुआ पूरा कंप्लीट। हमने अभी अभी पूरा ऊपर पढ़ा था कि पूरा कंप्लीट चक्कर लगाने का मतलब है 360 डिग्री, और यहाँ पर रेडियन में पूरा कंप्लीट चक्कर लगाने का मतलब है 2 पाई रेडियन। तो इसका मतलब 2 पाई रेडियन और 360 डिग्री दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। ठीक है, वो रीज़न मैंने यहाँ बता दिया है कि लेंथ ऑफ कंप्लीट रिवोल्यूशन बराबर होगा सरकमफ्रेंस के। जो आर हमारा कितना यहाँ पे 1 यूनिट है, इसलिए कितना मेजर किया गया यहाँ पे 2 पाई यूनिट मेजर किया गया। तो हमने यहाँ से एक बात सीखी क्या कि कंप्लीट रिवोल्यूशन जो होगा जो कि 360 डिग्री के बराबर होगा, 2 पाई रेडियन के बराबर होगा। फिर मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि इसकी जो ये 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, सारे के सारे कौन हमारे रियल नंबर है। इन रियल नंबर को हम रेडियन में किस तरीके से मेजर कर पा रहे हैं, इसका लॉजिक मैं आपको अभी बताता हूँ। देखो ज़रा, मैंने इसको आपको समझाने के लिए एक सर्कल बनाया और इस सर्कल के बिल्कुल टेंजेंट मैंने एक नंबर लाइन बना ली। इस नंबर लाइन पे देखो हमारा 0 1 2 3 4 5 -1 -2 -3 इस तरीके से मैंने मेजर कर दिया। मैंने आपको बताया कि अगर जो हमारा एंगल बनता है 1 रेडियन, कितना बनता है 1 रेडियन, उसके लिए क्या होना ज़रूरी है, रेडियस भी और हमारी लेंथ ऑफ आर्क भी, दोनों क्या होनी चाहिए, सेम यूनिट होनी चाहिए। ये भी 1 यूनिट होगी, ये भी 1 यूनिट होगी, तो एंगल भी हमारा कितना बनाएगा, 1 रेडियन बनाएगा। वहीं पर अगर हमारा देखो, मैंने फिर 1 सेंटीमीटर देखो, 1 से 2 तक 1 सेंटीमीटर हुआ, इसके अंदर जो एंगल बनेगा वो भी कितना होगा, 1 रेडियन होगा। 2 से 3 के बीच में जो एंगल बनेगा ये भी कितना होगा, 1 रेडियन होगा। तो 0 से 1 के बीच में बना एंगल 1 रेडियन, 1 से 2 के बीच में बना एंगल 1 रेडियन। तो अगर मैं 0 से लेकर 2 तक लेके जाऊँ, यहाँ लेंथ मेरी 0 से 2 हुई, तो एंगल देखो 1 रेडियन एंड 1 रेडियन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2 रेडियन हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर देखो 1 सेंटीमीटर है तो इनके बीच में बनने वाला एंगल, ये वाला एंगल जो कितने का होगा, 1 रेडियन का होगा। लेकिन अगर 0 से 3 की बात की जाए तो इसका जो एंगल बनेगा ये वाला, ये भी कितना बनाएगा, 3 रेडियन बनाएगा ये वाला, ठीक है। फिर ये इनके बीच में बनने वाला ये 1 रेडियन होगा। 0 से लेकर अगर 4 तक देखा जाए तो अगर मैं इसका एंगल मेजर करूंगा तो ये कितना हो जाएगा, 4 रेडियन हो जाएगा। तो यानी कि आप एक एक सेंटीमीटर बढ़ाते चले जाओगे तो इसका 0 से बनने वाले जो एंगल होंगे वो इनकी यूनिट के हिसाब से बढ़ते चले जाएंगे। 1 यूनिट होगी तो एंगल 1 रेडियन होगा, 2 यूनिट होगी तो एंगल 2 रेडियन होगा, 3 यूनिट होगी तो एंगल 3 रेडियन होगा। तो हमसे ये यहाँ से कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जितने रियल नंबर होते हैं उन रियल नंबर हमें क्या देंगे, एंगल देगा, रेडियन में देगा, यानी कि 1 1 रेडियन, 2 2 रेडियन और 3 3 रेडियन देगा, ठीक है। आपको ये बात समझ में आई कि मैंने यहाँ से कंक्लूजन निकाला कि real number and radian will be consider same, इन दोनों को हम सेम एक तरीके से कंसिडर कर सकते हैं। तो यानी कि हम कंसीडर कर सकते हैं जितने रियल नंबर होंगे उनको हम रेडियन में कंसिडर कर सकते हैं। वहीं पर हमारा एक कंसेप्ट ये भी होता है कि देखो ये हमारी रेडियस है, बनने वाला एंगल थीटा है और ये हमारे कौन है, लेंथ ऑफ आर्क है। इन तीनों में रिलेशन होता है theta, radius and length of arc में। लेकिन कंपलसरी ये है कि लेंथ यानी कि लेंथ ऑफ आर्क यानी कि एल और रेडियस दोनों क्या होने चाहिए, सेम यूनिट में होनी चाहिए, मतलब रेडियन में होनी चाहिए। थीटा इक्वल बराबर होगा एल अपॉन में आर के, थीटा भी हमारे रेडियन में है, एल भी और आर भी। लेंथ होगी लेंथ ऑफ आर्क, are हमारा होगा रेडियस ऑफ सर्कल होगा, ठीक है। तीनों में रिलेशन होता है theta equal to L upon में आर। जैसे हमें क्वेश्चन में दे दिया जाए कोई सर्कल है जिसकी रेडियस है 3 सेंटीमीटर और लेंथ ऑफ आर्क है 4 सेंटीमीटर, तो थीटा कितना होगा, तो थीटा इक्वल टू कितना एल अपॉन में आर, आर हमारा 4 है और ये 3 है, तो कितना होगा 4/3 रेडियन हो जाएगा। क्लियर। तो ये एक रिलेशन है थीटा, एल और आर के बीच में, तो ये हमें लर्न कर लेना है। जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया कि हमारा 2 पाई रेडियन किसके बराबर होता है, 360 डिग्री के बराबर होता है। वहीं पर अगर मैं दोनों में 2 का डिवाइड कर दूँ, 2 का इसमें 2 का इसमें तो कितना हो जाएगा, 1 पाई हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। इसी वजह से पाई जो होता है हमारा ये रेडियन में है और ये डिग्री में है। हम अभी तक 10th class में सिर्फ डिग्री में ही पढ़ते आ रहे थे, लेकिन 11th class में हम किस में पढ़ेंगे, रेडियन में पढ़ेंगे। 180 डिग्री हमारा बराबर होगा पाई के। अब मैंने इन दोनों के अंदर अगर 2 का डिवाइड कर दूँ तो ये पाई बाय 2 हो जाएगा। पाई 2 का डिवाइड तो कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, यानी कि पाई बाय 2 बराबर होगा 90 डिग्री के। वहीं पर अगर मैं इसमें डिवाइड कर दूँ इसी नंबर में 4 का, तो इसमें भी 4 का डिवाइड देंगे तो पाई बाय 4 बराबर हो जाएगा हमारा 45 डिग्री के। इसी के अंदर अगर मैं डिवाइड कर दूँ 3 का, इसमें भी और इसमें भी, दोनों में 3 का डिवाइड दे तो हमारा कितना एंगल आ जाएगा, 60 डिग्री। इसी में अगर डिवाइड कर दूँ मैं 6 का तो 30 डिग्री। अगर 3 बाई 2 और 3 बाई 2 से मल्टीप्लाई कर दूँ कितना आ जाएगा हमारा, 270 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, ये एंगल मैंने, अगर आपको एंगल निकालना हो तो इस तरीके से निकाल सकते हो। आपको दिमाग में रखना होगा कि 30 डिग्री का मतलब पाई बाई 6 है, क्योंकि अब हमें जो एंगल पढ़ने हैं वो रेडियन में पढ़ने, डिग्री में नहीं पढ़ने। 60 का मतलब होगा पाई बाई 3, 180 का मतलब पाई डिग्री और पाई रेडियन, और 90 डिग्री का मतलब पाई बाई 2, 45 का मतलब पाई बाई 4 होगा। ठीक है, अब ये जो पूरा एंगल का सर्कुलेशन हमारा ये 4 क्वाड्रेंट पे चलता है। किस तरीके से चलता है मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए एक फिगर बना रखी है। ठीक है, ये हमारे 4 क्वाड्रेंट है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। ठीक है, ध्यान से देखना। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं, कैसे चलते हैं एंटी क्लॉकवाइज, यानी घड़ी की उल्टी डायरेक्शन में, तो यहाँ जहाँ से हम शुरू करते हैं वो तो हमारा 0 डिग्री। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक जाती है हमारा 90 डिग्री का एंगल होता है। ठीक है, ये 90 का, ये 90 का, ये 90 का, ये 90 का। देखो मैं आपको समझाता हूँ सिंपल लैंग्वेज में, ये हमारा 90 डिग्री का एंगल होता है, ये भी हमारा 90 डिग्री का एंगल होता है, ये भी 90 डिग्री का एंगल है और ये भी 90 डिग्री का एंगल है। ठीक है, इस तरीके से हम इसको यहाँ पर इसको रोटेट करेंगे। तो 0 से शुरू किया हमने, 0 से लेके यहाँ तक कितना हुआ 90 डिग्री। 90 का मतलब कितना होता है, पाई बाय 2 होता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया। फिर अगर हम सीधा 0 से लेके, कहाँ से, 0 से लेके, जो ग्रीन वाले लाइन इसको देखना है, 0 से लेके हम सीधा यहाँ तक पहुँच गए तो 90 ये हुआ, 90 हुआ, टोटल कितना हो जाएगा 180 डिग्री। इसे हम क्या कहेंगे, पाई कहेंगे। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं तो हमारे एंगल सारे किस में रिजल्ट मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा। और अगर हम क्लॉकवाइज चलते हैं तो रिजल्ट किस में मिलेगा, नेगेटिव में मिलेगा। वहीं देखो, अगर मेरे को एंगल चाहिए कहाँ से, 0 से लेके सीधा यहाँ तक का एंगल चाहिए, तो ये 90 डिग्री हुआ, ये 90 कितना 180, ये 90 कितना हुआ 270 डिग्री। और 270 डिग्री को हम क्या बोलते हैं, 3 पाई बाय 2 रेडियन कहते हैं। वहीं पर अगर मेरे को एंगल सीधा चाहिए यहाँ से लेके कंप्लीट यहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ तक चले 90 डिग्री, 180 डिग्री, 270 डिग्री और ये कितना हुआ 360 डिग्री। मैंने आपको क्या बताया, 360 डिग्री बराबर किसके होगा, 2 पाई रेडियन की। तो यानी कि ये जो हमारा पॉइंट है, शुरुआती पॉइंट है, ये हमारा 0 डिग्री भी होगा और 2 पाई रेडियन भी होगा। आपको ध्यान क्या रखना है, एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं तो पहले क्वाड्रेंट में रहेगा एंगल 90 डिग्री, दूसरे में चले गए तो 180 डिग्री, तीसरे में गए तो 270, चौथे में गए तो 2 पाई, यानी कि 360 डिग्री होगा। अगर वहीं पर हम क्लॉकवाइज चलाते हैं इसी एंगल को, तब हमारे एंगल किस तरीके से ड्रॉ होंगे। यहाँ से हम उल्टी डायरेक्शन में गए तो ये हमारे एंगल नेगेटिव में चलना शुरू होंगे। 0 से चले फिर आएगा हमारा 90 डिग्री, लेकिन नेगेटिव का माइनस का 180 डिग्री, माइनस का 270 डिग्री, माइनस का 360 डिग्री होगा। वहीं पर अगर हम इसको रेडियन में लें तो 360 का मतलब कितना है, 2 पाई, 0 तो 0 रहेगा। ये हमारा कितना हो जाएगा, माइनस का पाई बाय 2, माइनस का पाई डिग्री, माइनस का 3 पाई बाय 2। तो यहाँ से यहाँ तक आई 90 डिग्री, मतलब माइनस का पाई बाय 2। फिर देखो ये मेरी स्काई ब्लू जो लाइन है ये जा रही है यहाँ से लेके यहाँ तक के एंगल की, ये कितनी होगी हमारी, माइनस का पाई डिग्री होगी। थर्ड जो ग्रीन लाइन जा रही है, मैंने यहाँ से शुरू की है, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक जा रही है, तो 90 डिग्री हुआ, 90 डिग्री कितना हुआ 180, और ये कितना हुआ 270 डिग्री, मतलब माइनस का 3 पाई बाय 2। और चौथा मेरा पूरा कंप्लीट सर्कल लग गया, पूरा कंप्लीट लग गया मतलब 360 डिग्री होगा माइनस का, जिसको हम रेडियन में क्या कहेंगे, माइनस का 2 पाई एंगल कहेंगे। क्लियर? तो आपको ये डाउट क्लियर होना चाहिए कि अगर हम चलते हैं एंटी क्लॉकवाइज तो हमारे एंगल किस तरीके से बनेंगे और चलते हैं क्लॉकवाइज तो एंगल हमारे किस तरीके से बनेंगे, क्योंकि इन्हीं कंसेप्ट का यूज़ करके आगे मैं आपको इनकी वैल्यू निकालना भी सिखाऊंगा। तो एक क्वेश्चन मैं आपको करके दिखा देता हूँ कि डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना या रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना। तो देखो पहला सवाल, हमें 45 डिग्री को कन्वर्ट करना है रेडियन में। तो कन्वर्ट करने का तरीका देखो क्या है। अगर हमें डिग्री से रेडियन में जाना हो तो ये डिग्री है, हमें मालूम है कि 180 डिग्री बराबर किसके होता है, पाई के होता है। किसके बराबर होता है, पाई के। देखो यहाँ पर साथ में कुछ भी नहीं है तो 1 ले सकते हैं, मल्टीप्लाई में है किसमें आ जाएगा, डिवाइड में, यानी 1 डिग्री बराबर किसके होगा, पाई अपॉन में 180 रेडियन के होगा। हमें कितना चाहिए, 45, तो 45 डिग्री किसके बराबर होगा, हमें 1 का निकालेगा, 45 का चाहिए, मल्टीप्लाई किया तो आंसर कितना आ गया, पाई बाई 4 रेडियन निकल के आ गया। वहीं पर अगर हमें रेडियन को कन्वर्ट करना है डिग्री में तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, पहले रेडियन आया तो रेडियन यहाँ लिखेंगे और दूसरी तरफ हम क्या लिखेंगे, डिग्री में लिखेंगे। पाई रेडियन बराबर होता है 180 डिग्री की, तो हमें 1 रेडियन चाहिए, मल्टीप्लाई में पाई है किसमें आ जाएगा, डिवाइड में, तो 180 अपॉन में पाई आया, ठीक है। और हमें कितने इसको कन्वर्ट करना पाई बाय 3 को, तो मल्टीप्लाई मैंने किससे कर दिया, पाई बाय 3 के साथ, पाई से पाई कट गया, 180 में 3 का डिवाइड दिया, कितना आंसर आ गया, 60 डिग्री निकल के हमारा आंसर आ गया, ठीक। अब हम थोड़ा साइन और कॉस के बारे में सीखेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, देखो ये हमारा कौन होता है, क्वाड्रेंट होता है, ठीक। ये मान लो हमारा पूरा कंप्लीट एक सर्कल है, हो गया। यहाँ पर हमारा कोई कोऑर्डिनेट है लाइक this, ये हमारा जो कोऑर्डिनेट होगा वो कितना होगा, कॉस एक्स और साइन एक्स होगा। अब ये एंगल किस तरीके से निकला हमारा, तो जो देखो ये वाली लाइन है ये हमारी कौन है, कॉस एक्स है, और ये हमारी कितनी है, साइन एक्स है, ठीक है। ये कोऑर्डिनेट हमें क्या देगा, कॉस एक्स और साइन एक्स देगा। अब यहाँ पर ये जो हमारा ट्रायंगल बनाया है ये हर क्वाड्रेंट में कुछ ना कुछ एंगल ट्रायंगल बनाया गया इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से हमारा थर्ड क्वाड्रेंट में भी, फोर्थ क्वाड्रेंट में कुछ न कुछ इस तरीके से ट्रायंगल बनाएगा। तो यहाँ पर हमें हर एक पार्ट में एक यूनिक वैल्यू देगा। इनकी वैल्यू को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है वो हम यहाँ पर सीखेंगे। तो देखो ज़रा दोबारा से मैंने इसको ड्रॉ किया। अगर हम चलते हैं कैसे, एंटी क्लॉकवाइज, तो इसका मतलब क्या होगा, 0 या 2 पाई होगा, इसका मतलब पाई बाय 2 होगा, इसका मतलब पाई होगा और इसका मतलब 3 पाई बाय 2 होगा। क्लियर। अब हम जब मैं क्या करता हूँ कि एक सर्कल ड्रॉ करता हूँ और इस सर्कल की जो रेडियस है मैं वो 1 यूनिट कंसीडर करते हुए इसको ड्रॉ करता हूँ, यानी कि यहाँ से जो यहाँ तक लंबाई ये 1 है, ये भी 1 है, ये भी 1 है और ये भी 1 है हमारी। तो ये जो कोऑर्डिनेट होगा, ये कोऑर्डिनेट हमारा कितना होगा, एक्स एक्सिस पे है तो ये हमारा 1 0 होगा। ये कोऑर्डिनेट हमारा कितना होगा, ये हमारा 0 1 हो जाएगा। ये वाला कोऑर्डिनेट, क्योंकि वाई एक्सिस पे एक्स 0 होता है, वाई होता है, ठीक है। ये वाला हमारा नेगेटिव है तो ये हमारा हो जाएगा माइनस का 1 एंड 0, और ये वाला जो कोऑर्डिनेट हमारा कितना हो जाएगा, हाँ 0 माइनस का 1 हो जाएगा। क्लियर, इतनी बात आपको क्लियर। जैसे मैंने आपको बताया कि इस पूरे सर्कल पे हमारे साइन और कॉस लाई करेंगे तो जो पहली वैल्यू होगी ये हमारी किसकी होगी, कॉस की होगी। कॉस ये कितना है, 0 डिग्री है, तो चाहे आप इसको 0 डिग्री बोल लो, साइन 0 डिग्री, या फिर आप इसको कॉस 2 पाई और साइन 2 पाई ये भी बोल सकते हो। इन दोनों केस के अंदर साइन 0 सॉरी कॉस 0 और कॉस 2 पाई दोनों की वैल्यू कितनी होगी, 1 होगी। साइन 0 एंड साइन 2 पाई इन दोनों की वैल्यू भी कितनी होगी हमारी, इसकी वैल्यू 1 होगी और इन दोनों की वैल्यू कितनी होगी, 0 होगी। अब ये जो कोऑर्डिनेट है, देखो पहली वैल्यू मैंने आपको क्या दिया कि ज़्यादा हमारा पाई बाय 2 है, तो कॉस पाई बाय 2 बोलो और साइन पाई बाय 2, ये हमें क्या आंसर देगा, कॉस पाई बाय 2 की वैल्यू हमारी 0 होगी एंड साइन पाई बाय 2 की वैल्यू हमारी कितनी होगी, 1 होगी। इसी तरीके से यहाँ पर हमारा कौन सा एंगल आ रहा है, पाई आ रहा है, तो cos pi and sine pi, cos pi की value -1 and sine pi की वैल्यू 0 होगी। अगली वैल्यू देखो cos 3 pi by 2 and sine 3 pi by 2, अब कॉस 3 पाई बाय 2 की वैल्यू 0 होगी एंड साइन 3 पाई बाय की वैल्यू हमारी कितनी होगी, -1 होगी। अगर आप इस पर एक बात कॉमन चीज़ देखें तो देखो ध्यान से, साइन 0 हमारे किस पे आ रहा है, एक्स पे आ रहा है, हमारी कौन सी होती है, एक्स एक्सिस होती है। ये हमारी कौन सी एक्सिस है, वाई एक्सिस है। अगर साइन की बात की जाए तो एक्स एक्सिस पे देखो साइन 0 कितना है, 0, यहाँ पर भी साइन पाई हमारा कितना 0, तो यानी कि हमारी जो एक्स एक्सिस होती है, एक्स एक्सिस पे हमें साइन हमेशा क्या मिलेगा, 0 ही मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा, साइन 0 ही मिलेगा। वहीं पर अगर कॉस पाई बाय 2 की अगर वाई एक्सिस की बात करें तो यहाँ पे कॉस पाई बाय 2 भी 0 है, कॉस 3 पाई बाय 2 भी 0 है। तो वहीं पर अगर वाई एक्सिस की बात कर ली जाए तो वहाँ पर हमें कॉस हमेशा क्या मिलेगा, 0 ही मिलेगा। क्लियर। अब ये तो हमने चाहे कैसे चले, अब क्लॉकवाइज चलते हैं तब, ठीक है, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, फिर यहाँ से यहाँ गए और एंड फोर चौथा राउंड जो लगा हमारा वो कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक का लगा, ठीक है। ये हमारा कौन सा था, एंटी क्लॉकवाइज। अगर हम इसको चलाते कैसे, क्लॉकवाइज चलाते, कैसे चलाते, क्लॉकवाइज, तब हमारा डायग्राम किस तरीके से ड्रॉ होता। देखो ज़रा, ये हमारा कितना हो जाता, 0 होता। हमारा सर्कल वही 1 यूनिट का लेके हम चलेंगे, हमारा जो सर्कल है वो 1 यूनिट का ही है, तो 0। अब क्लॉकवाइज चलते हैं तो ये हमारा एंगल कितना हो जाएगा, माइनस का पाई बाय 2, ये हमारा कितना हो जाएगा माइनस का पाई, और ये हमारा माइनस का 3 पाई बाय 2 होगा। कोऑर्डिनेट हमारे अभी भी वही रहेंगे, कोऑर्डिनेट चेंज नहीं होंगे। ये हमारा कितना होगा, 1 0 ही होगा। ये हमारा कोऑर्डिनेट 0 -1 होगा, ये कोऑर्डिनेट हमारा -1 0 होगा, और ये वाला कोऑर्डिनेट हमारा 0 1 होगा। लेकिन अब जो हमारी वैल्यू निकलेगी वो डिफरेंट होगी। देखो ज़रा, ये हमारा 0 है, अगर क्लॉकवाइज चलते हैं तो 0 और माइनस का 2 पाई एंगल हमें मिलेगा। तो देखो ज़रा, कॉस कितना है, 0 बोल लो या साइन 0 बोल लो, इनकी वैल्यू तो सेम रहेगी। अब यहाँ पर कॉस माइनस का 2 पाई एंड साइन माइनस का 2 पाई, इनकी वैल्यू भी हमारी क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। यहाँ पर आ जाओ, कॉस माइनस का पाई बाय 2 एंड साइन माइनस का pi by 2, cos pi by 2 की वैल्यू कितनी होगी, 0 एंड साइन माइनस की पाई बाय 2 की वैल्यू कितनी होगी, -1 होगी। वहीं पर यहाँ देखो माइनस का पाई साइन माइनस का पाई, यहाँ पर इसकी वैल्यू -1 होगी और इसकी वैल्यू कितनी होगी, 0 होगी। यहाँ पर कॉस माइनस का 3 पाई बाय 2 एंड साइन माइनस का 3 पाई बाय 2, ठीक है, यहाँ पे कितनी होगी, 0 और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, 1 हो जाएगी। अगर मैं इन दोनों डायग्राम को मर्ज कर दूँ, अगर मैं इन दोनों डायग्राम को मर्ज करूँगा तो मेरे को क्या मिलेगा, देखो ज़रा, जो कॉस माइनस का 2 पाई साइन माइनस का 2 पाई या कॉस 0 साइन 0, या ये तो सेम ही है, देखो ये वाला पार्ट तो सेम ही है, मेन है इसकी cos 2 pi sine 2 pi, cos minus का 2 पाई साइन माइनस का 2 पाई, इन दोनों की वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, सेम रहेगी। इन दोनों की बात कर ली जाए, cos pi by 2 sine pi by 2, cos minus 3 pi by 2 sine minus 3 pi by 2, इन दोनों की वैल्यू सेम रहेगी। देखो जरा 0 1 0 1 ये तो सेम ही है। फिर इस कोऑर्डिनेट की बात कर ली जाए, देखो कॉस पाई साइन पाई कितना -1 0 और कॉस माइनस का पाई साइन माइनस का पाई, इनकी वैल्यू भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। एंड चौथे वाले पार्ट की cos 3 pi by 2 sine 3 pi by 2 0 1 -1 देता है, और यहाँ पर cos minus pi by 2 and sine minus pi by 2, ये भी हमें क्या देगा, 0 -1 देगा। ठीक है, तो इन दोनों को हम एक कंप्लीट टेबल के थ्रू समझ लेते हैं। तो स्टूडेंट आपको समझाने के लिए मैंने दोनों डायग्राम को एक साथ मर्ज कर दिया। जो ब्लू वाली लाइन है ये हमारी कैसे चल रही है, एंटी क्लॉकवाइज चल रही है, और जो ग्रीन वाली लाइन है ये हमारी कैसे चल रही है, क्लॉकवाइज चल रही है। तो देखो मैंने दोनों की वैल्यू को यहाँ शो कर दिया है। जो रेड रंग है ये हमारी एंटी क्लॉकवाइज का है, cos pi by 2 sine pi by 2। देखो ये जो दोनों वैल्यू दे रहे हैं, ये दोनों वैल्यू दे रहे हैं, वो क्या देगा, सेम देगा। तो अगर मैं इसकी टेबल बनाऊँ तो देखो 0 माइनस पाई बाय 2, देखो मैंने लिखा है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो 0 minus 2 pi by 2, 0 and minus 2 pi, 0 2 pi, इस पर हमारा कॉस एक्स क्या रहेगा, 1 और साइन एक्स क्या रहेगा, 0 रहेगा। अगर क्लॉकवाइज में माइनस 3 पाई बाय 2 और एंटी क्लॉकवाइज में पाई बाय 2, इन दोनों पे हमारी वैल्यू क्या रहेगी, कॉस और साइन की सेम रहेगी, 0 1।
कॉस माइनस पाई और कॉस पाई दोनों की वैल्यू में क्या देगा, माइनस का 1। साइन माइनस का पाई, साइन पाई ये हमें क्या देगा, 0 देगा। इसी तरीके से कॉस माइनस का पाई बाय 2 और कॉस 3 पाई बाय 2 क्या देगा, 0। साइन माइनस का पाई बाय 2, साइन माइनस का पॉजिटिव का 3 पाई बाय 2 क्या देगा हमें आंसर, माइनस का 1 देगा। ठीक है, तो यानी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज से हम इन चारों की वैल्यू को इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने आपको इस डायग्राम से कंक्लूजन निकाल के दिखाया था क्या, कि अगर हम एक्स एक्सिस पे देखें तो साइन की जितनी वैल्यू होगी हमें क्या देगा, 0 देगा। इस एक्स एक्सिस पे साइन की जितनी वैल्यू होगी वो क्या 0 देगा। देखो यहाँ पे मैंने दिखाया था साइन 0 0 होता है, साइन पाई वो भी क्या होता है, 0 होता है। अगर एंटी क्लॉकवाइज देखें तो साइन माइनस का पाई वो भी हमें क्या देता है, 0 ही देता है। तो यानी कि एक्स एक्सिस पे हमें साइन की सारी वैल्यू क्या मिलेगी, 0 मिलेगी। और कॉस की वाई एक्सिस पे हमारी सारी वैल्यू क्या मिलेगी, 0 मिलेगी। ठीक है, तो इससे हम क्या बनाते हैं, इसका जनरल सॉल्यूशन बनाते हैं। किस तरीके से बनाएंगे ज़रा ध्यान से देखो, मैं आपको कुछ डायग्राम में दिखाता हूँ। देखो ज़रा, ये हमारा है एंटी क्लॉकवाइज, ये हमारा है क्लॉकवाइज डायग्राम जो मैंने बनाया। देखो ये हमारा कोई कोऑर्डिनेट है कॉस एक्स और साइन एक्स। मैंने यहाँ से एंगल बनाना शुरू किया, कहाँ से, 0 से। ठीक है, 0 पर हमारा साइन क्या रहेगा, 0 रहेगा। वैसे मैं टर्न करके यहाँ चला गया, कितना है, पाई रहा। मैंने क्या बताया, जब जब मेरी एक्स एक्सिस पे कोई भी वैल्यू निकलेगी वो साइन हमेशा क्या देगा, 0 रहेगा। तो 0 से मैं कहाँ गया, पाई। यहाँ भी साइन पाई की वैल्यू भी 0 रहेगी, साइन 0 की वैल्यू भी 0 रहेगी। फिर पाई से मैं यहाँ कहाँ गया, 2 पाई पे आ गई। यहाँ पर भी देखो ये भी किस पे आ रही है, हमारे एक्स एक्सिस पे आ रही है। ठीक है, तो ये भी मैं क्या देगा, 0 देगा। मैंने आपको समझाया था कि यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू पाई बाय 2 है, यहाँ तक चले गए तो पाई हो गया। ठीक है, यानी कि 180 डिग्री हो गया। अब अगला हम जाएंगे तो ये भी हमारा कितना पाई, तो पहले वाला पाई और ये पाई कितना हो जाएगा टोटल, 2 पाई हो जाएगा। इसी तरीके से मैं पाई जोड़ देंगे तो 3 पाई आएगा, फिर पाई जोड़ देंगे 4 पाई आएगा। यानी कि जितनी भी वैल्यू आएंगी ये सारी की सारी यहाँ पर साइन क्या रहेगा, 0 रहेगा हमारा। 2 पाई, 3 पाई, 4 पाई, 5 पाई, यानी कि एक्स एक्सिस पे जितनी वैल्यू आएंगी वो सारी हमें साइन क्या देगा, 0 देगा। ये तो हमने चलाया था कैसे, एंटी क्लॉकवाइज। अगर हम इसी डायग्राम को चलाते हैं क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज में क्या होगा कि ये हमारा माइनस का 2 पाई ये 0 हो जाएगा, ये माइनस का पाई बाय 2, ये माइनस का पाई, ये माइनस का 3 पाई बाय 2 हो जाएगा। यहाँ चले माइनस का पाई बाय 2 आया, ठीक है, लेकिन हमें यहाँ नहीं रुकना, एक्स वाई एक्सिस पे नहीं रुकना, एक्स पे रुकना है। यहाँ से शुरू किया 0 पे, फिर हम यहाँ गए, कितना है, माइनस का पाई आया, यहाँ पे साइन क्या रहेगा, 0 आएगा। फिर हम आगे चले, अब इस माइनस के पाई में फिर पाई जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 2 पाई, यहाँ भी साइन हमारा क्या रहेगा, 0, फिर माइनस का 3 पाई, साइन 0 रहेगा, ठीक है। यहाँ फिर माइनस का 4 पाई, 5 पाई, 6 पाई, आगे जितने भी एक्स एक्सिस पे कोऑर्डिनेट बनेंगे हमारे वहाँ पर साइन क्या रहेगा, 0 रहेगा। चाहे हम पॉजिटिव में चल रहे हो चाहे नेगेटिव में चल रहे हो। अगर अब इन दोनों से कंक्लूजन निकाला जाए दोनों से कंक्लूजन निकाला जाए तो पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, साइन क्या रहेगा, ज़ीरो रहेगा हमारा, इन पे सब पे क्या रहेगा, ज़ीरो, ठीक है। पॉजिटिव का हमारा 1, ये तो मैंने ले लिया 1, फिर 2 ले लो, पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, हमें क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। पॉजिटिव का या नेगेटिव का दोनों ही हो, इस पर साइन हमारा क्या रहेगा, ज़ीरो बनेगा। तो ये जो 1 आ रहा हमारा, 2 आ रहा है, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, ठीक है, इसको हम कोई ना कोई, देखो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में हमारा कौन चला है, इंटीजर होता है। तो अगर हम इसको n मान ले, n पाई, जहाँ पर हमारा n belong करेगा किसी न किसी इंटीजर को, ठीक, यानी कि साइन की जो x होगा ये x हमें क्या देगा, n पाई देगा, क्योंकि देखो सबके साथ में पाई तो आ ही रहा है, आगे गिनती चेंज हो रही है, गिनती को क्या बोलेंगे हम, इंटीजर, यानी n belong करेगा इंटीजर को। तो यानी कि साइन का अगर मैं जनरल सॉल्यूशन बनाऊँ तो किस तरीके से बनेगी साइन की इक्वेशन, देखो 1 0 1 2 3 चलेगी तो n पाई हो जाएगा, जहाँ पे n हमारा क्या करेगा, किसी इंटीजर को बिलोंग करेगा। वहीं पर अगर हम कॉस की बात की जाए, ठीक है, इसकी जो मेन इक्वेशन होगी कुछ इस तरीके से होगी। साइन अगर x हमारा 0 होगा तो x की वैल्यू हमारी क्या रहेगी, n pi for each and every, जहाँ पर n हमारा बिलोंग करेगा किसी न किसी इंटीजर को। क्लियर। अब हम कॉस की बात करते हैं। कॉस मैंने आपको क्या बताया, वाई एक्सिस पे क्या देगा हमें, 0 ही देगा। कॉस हमें वाई एक्सिस पे हमेशा क्या देगा, 0 देगा। तो अब हम कॉस के डायग्राम को अगर ध्यान से देखें, ये मैंने चलाया एंटी क्लॉकवाइज और ये हमारा चला क्लॉकवाइज। देखो मैंने आपको बताया कि पाई बाय 2 है, वहाँ पर हमारा कॉस क्या रहेगा, 0 रहेगा। अब पाई बाय 2 से हमें देखो वाई एक्सिस पे ही रुकना है और कहीं नहीं रुकना। अब पाई बाय 2 से अगला जो हमारा आएगा वो कितना आएगा, 3 पाई बाय 2। अभी हमारा कितना है, पूरा पाई डिग्री का एंगल है, पूरी स्ट्रेट लाइन बनी ना, ये वाली सीधी लाइन बनी। तो अगर पाई बाय 2 में पाई जोड़ेंगे तो हमारा कितना आएगा, 3 पाई बाय 2। अभी भी कॉस क्या रहेगा, 0। 3 पाई बाय 2 में पाई जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 5 पाई बाय 2। यहाँ पे भी क्या रहेगा, कॉस 0। अगर हम इसी इक्वेशन को कंटिन्यू चलाते रहे 7 पाई बाय 2, 9 पाई बाय 2, उन सब पे हमें क्या मिलेगा, कॉस 0 मिलेगा। ये हमारा कौन सा था, एंटी क्लॉकवाइज। वहीं पर अगर हम इसको क्लॉकवाइज चलाते तो देखो 0 से कितना है, 2 पाई है, माइनस पाई बाय 2 पे हमारी कॉस की वैल्यू क्या रहती है, 0। अब पाई बाय 2 में फिर पाई ऐड कर दिया, कितना है, माइनस का 3 पाई बाय 2, यहाँ पे भी क्या रहेगा, कॉस 0। फिर यहाँ से यहाँ गई माइनस का 5 बाय 2, माइनस का 7 पाई बाय 2, माइनस का 9 पाई बाय 2। इसी तरीके से हम इस डायग्राम को इन्फिनिटी तक बनाते जाएंगे तो हमें इस वाई एक्सिस पर कॉस हमेशा क्या मिलेगा, 0 मिलेगा। अगर इन दोनों को अगर हम मर्ज करें, इन इस फिगर को इस फिगर को दोनों को मर्ज करें इनके नंबरों को, तो हमें कुछ इस तरीके से नंबर मिलेंगे, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव का pi by 2, positive negative 3 pi by 2, positive negative 5 by 2। तो यहाँ पे 1 3 5 जो आ रहा है ये हमारे कौन है, ऑड नंबर है। 1 3 5 7 9 सारे कौन है, ऑड नंबर। और ऑड नंबर को हम किस में लिखते हैं, 2n + 1 में। इस n की जगह पे आप कुछ भी वैल्यू रख दो, चाहे पॉजिटिव में रखो चाहे नेगेटिव में रखो, आपको हमेशा एक ऑड नंबर ही मिलेगा। तो देखो जरा, ये 1 3 5 की जगह पर मैंने क्या रख दिया, 2n 2n plus में 1, देखो पाई बाय 2 इसमें भी है, पाई बाय 2 इसमें भी, पाई बाय 2 में है, तो इनके सबके पीछे पाई बाय 2 रहेगा। फॉर ईच एंड एवरी, जहाँ पर आप n की जगह पे कोई भी इंटीजर पुट कर सकते हो। इंटीजर का मतलब चाहे प्लस में पुट करो या माइनस में पुट करो, दोनों में से किसी में भी पुट कर सकते हो। तो हमने यहाँ से क्या इसकी इक्वेशन निकाली कि अगर cos x हमारा 0 बनता है तो वहाँ पर x क्या होगा हमारा 2n plus में 1 pi by 2 for each and every n, जहाँ पर क्या होगा कोई ना कोई इंटीजर होगा, क्योंकि ऑड नंबर की जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है 2n plus में 1। हमने 1 3 5 की जगह पे क्या रख दिया 2n plus में 1 रख दिया। तो ये हमारा हमने यहाँ से दो इक्वेशन निकाली, एक साइन 0 की और एक कॉस 0 की, ठीक है। इन दोनों की जो इक्वेशन होगी कुछ इस तरीके से होगी। तो देखो कॉस 0 साइन 0 बनाने के बाद में अब जैसे कि मैंने एक तरीके से क्वाड्रेंट बनाया, ये यहाँ पर मैं 1 यूनिट लेके एक सर्कल को ड्रॉ कर लेता हूँ। इस सर्कल की जो रेडियस है वो कितनी होगी, 1 यूनिट होगी। क्लियर। अब हमारा जो ये एंगल है ध्यान से देखना, ये कितना होगा कॉस एक्स है और साइन एक्स है, जहाँ पर यहाँ मेरा जो एंगल बनने वाला ये एंगल है ये कितना है एक्स है, ठीक है। अगर ध्यान से देखना आप, मैं पूरा इसका एक कंप्लीट रिवोल्यूशन लगा लेता हूँ, पूरा एक कंप्लीट रिवोल्यूशन लगा लेता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये मेरा कंप्लीट रिवोल्यूशन हो गया, ठीक है। ये मेरा कितना पूरे कंप्लीट रिवोल्यूशन किसके बराबर होगा, 2 पाई के बराबर हो गया। और फिर मैंने इसको आगे और बढ़ा दिया, तो देखो ये जो एंगल है कितना एक्स है, तो ये एंगल भी कितना होगा एक्स ही होगा। तो यानी कि यहाँ से लेके पूरा मेरा कंप्लीट एंगल जो बनेगा ये कितना होगा 2 पाई प्लस में एक्स होगा। अब मैं इस कोऑर्डिनेट को देखो, कोऑर्डिनेट तो मेरे यहीं पे आएगा, इस कोऑर्डिनेट को मैं क्या लिखूंगा, मैं कॉस 2 पाई प्लस में एक्स और साइन 2 पाई प्लस में एक्स, इसको मैं ये लिखूंगा। और कॉस 2 पाई, देखो कोऑर्डिनेट दोनों जगह सेम है, पहले भी यही थे और अब क्या हो गया 2 पाई प्लस 1, तो यानी कि इसकी जो वैल्यू होगी, आंसर जो होगा वो हमारा सही यहाँ सेम यही रिजल्ट देगा। वहीं पर अगर मैं कोई दूसरा एक और सर्कल यहाँ पे कंप्लीट करता हूँ रिवोल्यूशन, जैसे मैंने यहाँ पे पूरा एक और कंप्लीट रिवोल्यूशन लगाया और फिर मैंने ये एंगल बनाया, ये एंगल अभी मेरा कितना रहेगा एक्स रहेगा। पहले देखो एक सर्कल तो पूरा हो चुका था पहले, अब दूसरा हुआ तो पहले 2 पाई हुआ, अब कितना आएगा 4 पाई आएगा। देखो यहाँ पे मेरा कितना था, ये हो गया था 2 पाई, अगला कितना आएगा 4 पाई, फिर मैं एक और चक्कर लगा लूँगा यहाँ पे इस तरीके से, ये कितना आ जाएगा 6 पाई आ जाएगा। अब चाहे यहाँ पे मेरा 2 पाई प्लस में एक्स आ जाए या कॉस 4 पाई प्लस में एक्स या साइन 4 पाई प्लस में एक्स आ जाए या कॉस 6 पाई प्लस में एक्स या साइन 6 पाई प्लस में एक्स आ जाए, इन सभी की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, साइन एक्स और कॉस एक्स ही मिलेगी। तो अगर इन सभी में कॉमन बात अगर नोट की जाए, सभी नंबर क्या हैं, 2 के मल्टीपल हैं, सभी नंबर क्या हमारे 2 के मल्टीपल। अब ये जैसे कि मैंने आपको ये एंटी क्लॉकवाइज बना के दिखाया, अगर आप इसको क्लॉकवाइज बनाते हो तब ये सेम प्रोसीजर ही रिपीट करेगा, इसी तरीके से आप इसको ड्रॉ करते हो तो ठीक है। देखो मैंने इसको यहाँ पे दोबारा से रीड्रॉ किया हुआ है। जैसे ही मैंने आपको एंगल बनाया, ये एक्स है, यहाँ पे मैं कोऑर्डिनेट क्या मिले, कॉस एक्स साइन एक्स। वहीं पर मैंने इसका एक कंप्लीट रिवोल्यूशन लगा के फिर प्लस में एक्स एंगल लिया, तो ये मैं कोऑर्डिनेट क्या देखा, cos 2 pi x sine 2 pi x, जो कि क्या होगा हमारे सेम ही कोऑर्डिनेट होंगे, कोऑर्डिनेट सेम है तो वैल्यू भी हमारी क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। इसी तरीके से कॉस 4 पाई पाई प्लस एक्स और साइन 4 पाई प्लस में एक्स, ये भी हमें क्या देगा, सेम ही रिजल्ट देगा। ठीक है, चाहे 2 पाई पे चेक करें, 4 पाई पे चेक करें, 6 पाई पे चेक करें। ये तो हमने एंटी क्लॉकवाइज चेक किया, क्लॉकवाइज चेक करोगे तब भी आपको क्या होगा, सिर्फ पॉजिटिव की जगह पे क्या मिलेगा, आपको नेगेटिव मिलेगा, यानी कि 2 पाई 4 पाई 6 पाई माइनस 2 पाई 4 पाई 6 पाई, इनका इफेक्ट क्या रहेगा, जीरो रहेगा। कब, जब एक कंप्लीट रिवोल्यूशन हो जाएगा तब। After every 2 pi interval sine x और cos x value will start repeating, यानी 2 पाई पूरे कंप्लीट रिवोल्यूशन होने के बाद में हमें साइन एक्स और कॉस एक्स की जो वैल्यू है वो सेम रिपीट, यानी कि वापस वही वैल्यू मिलना शुरू हो जाएगी। तो यानी कि साइन 2n पाई, अब मैंने एन क्यों लिया, देखो सारे क्या हैं, 2 के मल्टीपल हैं, ठीक है, तो यानी कि ये हमारे कौन है, इवन नंबर है। जैसे मैंने आपको बताया कि ऑड नंबर को हम रिप्रेजेंट करते हैं 2n plus 1 से, वहीं पर इवन नंबर को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं, 2n से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें आप n की कोई भी इंटीजर पुट कर दो, आपको हमेशा ऑड नंबर मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे -1 पुट किया, 2 1 कम 2, 2 में से 1 गया, 1 मिलेगा, ऑड नंबर है। चाहे 0 पुट करो, चाहे 1 करो, 2 करो, 3 करो, 4 करो, आपको इसमें हमेशा ऑड नंबर मिलेगा। इसके अंदर आप n की वैल्यू कुछ भी रखो, 1 2 3 4 5 6 कुछ भी, आपको हमेशा एक इवन नंबर मिलेगा। जैसे कि आपने यहाँ पे 0 रखा तो 2 को 0 से मल्टीप्लाई किया, 0 0 एक इवन नंबर है। मैंने यहाँ 1 रखा, 2 1 जा 2, 2 क्या हमारा इवन नंबर है। तो इसीलिए ये सारे इवन नंबर है। इनको शो करने के लिए मैंने यहाँ पे सीधा लिख दिया कि 2n पाई, यानी कि जगह कुछ भी आप रख सकते हो। देखो पाई तो सब में है ही है, तो पाई मैंने पीछे लगा दिया कि 2n पाई अगर आपको मिलता है जहाँ पर n कोई इंटीजर होगा तो वहाँ पर इसका इफेक्ट क्या बन जाएगा, 0 बन जाएगा। Cos 2n pi plus में x, उसका क्या किसके बराबर होगा, cos x के बराबर होगा, यानी कि इसका इफेक्ट जो होगा वो ख़त्म हो जाएगा। Sin 2n pi plus में x, इसका भी हमें क्या रिजल्ट मिलेगा, sin x ही मिलेगा, जहाँ पर हम n हमारा क्या बिलोंग करेगा, किसी इंटीजर को बिलोंग करेगा। तो स्टूडेंट हमने अभी भी पीछे पढ़ा है कि साइन अगर साइन एक्स 0 होता है for angle for x axis तो हमारा एक्स क्या होगा, एन पाई होगा, जहाँ पे एन क्या होगा, कोई इंटीजर को बिलोंग करेगा। और कॉस एक्स अगर हमारा 0 होता है तो जहाँ पर एक्स हमारा कौन होगा, 2n plus में 1 पाई बाय 2 होगा, जहाँ पर एन हमारा किसी इंटीजर को बिलोंग करेगा। अब हम डिस्कस करेंगे ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के लिए, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होगा क्या, तो किसी भी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होने के लिए उसके डिनोमिनेटर में क्या नहीं होना चाहिए, 0 नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा देखो साइन एक्स है और कॉस एक्स है, इसको तो हम ऑलरेडी पहले ही डिफाइन कर चुके हैं। यहाँ पर ये हमारे तो कौन होते हैं, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होंगे। यहाँ पर जो हमारा अगला आता है tan x, ये कितना होता है हमारा साइन एक्स अपॉन में कॉस एक्स होगा, जहाँ पर कॉस कौन आ रहा है, इसके डिनोमिनेटर में आ रहा है। तो यहाँ पर इसके डिनोमिनेटर में ज़ीरो नहीं होने के लिए यहाँ पर हमने इसकी इक्वेशन लिखी थी कॉस ज़ीरो की, जो इसके ज़ीरो होने की कंडीशन ये वाली है।
ठीक है, 0 किस पे होगा, ये 2n plus 1 pi by 2 पे होगा। तो यानी कि कॉस की वैल्यू सिवाय इसको छोड़कर कुछ भी हो सकती है। तो यहाँ पर हम कॉस एक्स के अंदर एक्स की वैल्यू क्या नहीं ले सकते, 2n plus में 1 पाई बाय 2 नहीं रख सकते। अगर रख देते हैं तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में 0 आ जाएगा, 0 आते ये not defined हो जाएगा। इसी तरीके से कॉट एक्स फंक्शन होता है हमारा, कितना होता है कॉस अपॉन में साइन। अब यहाँ पे साइन 0 कब बनाएगा, एन पाई पे बनाएगा, तो यानी कि हम एक्स की जगह पे साइन एन पाई की वैल्यू को नहीं रख सकते for each and every z। अगर इसको हमें ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन रखना है तो सेक की वैल्यू कितनी होती है 1 अपॉन में कॉस एक्स, और कॉस के अंदर हमें 0 नहीं रखना है, तो 0 नहीं रखने की कंडीशन क्या है, 2n plus 1 pi by 2 को हम एक्स के बराबर नहीं ले सकते। अगर इसको हम लेंगे तो ये 0 देगा और 0 होती है ये not defined हो जाएगा। इसी तरीके से कॉसेक एक्स जो होता है हमारा 1 अपॉन में साइन एक्स होता है, और साइन हमारे क्या देगा, साइन अगर हमें 0 नहीं रखना है तो ये हमारा एक्स जो है वो एन पाई के इक्वल नहीं होना चाहिए for each and every integer के लिए। क्लियर। अगर हमें इनको ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में रखना है तो इनके डिनोमिनेटर में 0 नहीं होना चाहिए, यानी कि x की वैल्यू हम इनको नहीं रख सकते हैं। क्लियर। वहीं पर आपको कई सारी वीडियो में आपके टीचर ने आपको पढ़ाया होगा कि जैसे कि हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारा जो एक्स होता है वो 0 से पाई के बीच में होता है, यानी वो इसके बीच में लाई करेगा, 0 से ज़्यादा होगा क्वाड्रेंट के अंदर, ये एंगल हो गया, ये क्या 0 से ज़्यादा बट पाई बाय 2 से कम होगा, तो यानी कि x की जो भी वैल्यू होगी 0 से ज़्यादा पाई बाय 2 से कम होगी। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारी जो x की वैल्यू होगी, देखो अब सेकंड क्वाड्रेंट में हम यहाँ पे आ जाएंगे तो हमारा एंगल कुछ इस तरीके से होगा कि हमारा एंगल यहाँ से अगर इस तरीके से इसको मेजर करें तो ये पाई बाय 2 से ज़्यादा होगा बट 180 से कम होगा। 180 का मतलब पाई है, तो यानी कि हमारा जो x होगा वो पाई बाय 2 से ज़्यादा होगा बट पाई से कम होगा। और थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर हमारा जो ये एंगल होगा, ठीक है, ये एंगल हमारा किस तरीके से बनेगा, यहाँ तक का बनेगा। ये हमारा कितना है, पाई है, तो हम इसको देखो यहाँ से यहाँ तक तो पाई हो गया और ये हमारा कोई एंगल एक्स है तो पाई प्लस में एक्स होगा, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में पाई से तो ज़्यादा होगा। और ये हमारा कितना होता है, 3 पाई बाय 2 होता है और 3 पाई बाय 2 से कम होगा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स की वैल्यू हमारी पाई से ज़्यादा 3 पाई बाय 2 से कम होगी। एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा जो एंगल आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा, ठीक है, यहाँ से टर्न आउट करके कुछ इस तरीके से होगा। ये हमारा कितना हो गया, 3 पाई बाय 2 हो गया और प्लस में एंगल एक्स हो गया। तो और यहाँ पर ही देखो ये हमारा जो एंगल होगा 2 पाई होता है, 2 पाई से कम है, 3 पाई बाय 2 से ज़्यादा है, तो एक्स जो होगा वो 2 पाई से कम होगा, 3 पाई बाय 2 से ज़्यादा होगा, ठीक है। ये तो हमारी होगी एंगल की वैल्यू कि हमारी इसके बीच में लाई करेगी। अब हमने पढ़ाया आपको कि ऑल स्टूडेंट 10th class, इस तरीके से आपको लर्न करवाया होगा। ऑल का मतलब है कि इसके अंदर जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं। स्टूडेंट का मतलब है एस, एस यानी कि साइन एक्स और कॉस एक्स, एक्स इसमें पॉजिटिव होते हैं। फिर आता है टेन, टेन का मतलब है टेन एक्स और कॉट एक्स इसमें पॉजिटिव होते हैं। फिर अगला आता हमारा ऑल स्टूडेंट 10th class. अब क्लास के अंदर कौन आएगा, कॉस एक्स और सेक एक्स, ये दोनों कौन होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। अब इनके पीछे पॉजिटिव होने के पीछे रीज़न क्या है, वो रीज़न मैं आपको अब यहाँ पे समझाता हूँ। देखो इनको समझने के लिए हमने एक क्वाड्रेंट बनाया, ठीक है। ये हमारा सर्कल है जिसकी रेडियस कितनी हमारी 1 यूनिट है, ठीक। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये हमारा कोई एंगल यहाँ बनाता है एक्स डिग्री का। ये हमारा जो कोऑर्डिनेट होता है कितना होता है, कॉस एक्स और साइन एक्स होता है, ठीक है। इसके अंदर हमारे first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant, चार क्वाड्रेंट होते हैं। तो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है, देखो ये हमारा एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, x dash y y dash. इसमें हमारे जो दोनों नंबर होते हैं वो कौन से होते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव। सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स हमारा नेगेटिव होता है, वाई हमारा पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स हमारा नेगेटिव, वाई भी हमारा कौन होता है, नेगेटिव होता है। चौथे क्वाड्रेंट में हमारा एक्स पॉजिटिव होगा बट वाई क्या होगा, नेगेटिव होगा। इसी कंसेप्ट का यूज़ करते हुए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस हमारा पॉजिटिव रखना है, साइन हमारा पॉजिटिव। इसके अंदर कॉस हमारा कौन होगा, नेगेटिव होगा और साइन हमारा पॉजिटिव होगा, ठीक। और थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस एक्स हमारा नेगेटिव और साइन एक्स भी हमारा कौन होगा, नेगेटिव होगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस एक्स हमारा पॉजिटिव होगा और साइन एक्स हमारा नेगेटिव होगा। यहाँ पे देखो इस कंसेप्ट को दिमाग में रखते हुए हम इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो जैसे कि ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ठीक है। इसमें मैंने क्या बताया, साइन और कॉस दोनों पॉजिटिव होंगे, साइन पॉजिटिव होगा, कॉस पॉजिटिव होगा। टेन का फॉर्मूला क्या होता है, साइन अपॉन में कॉस, तो ये भी हमारा पॉजिटिव है, ये भी हमारा पॉजिटिव, तो टेन हमें कौन देगा, पॉजिटिव वैल्यू देगा। कॉट का फॉर्मूला होता है कॉस अपॉन में साइन, दोनों पॉजिटिव, तो आंसर इस पर भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। कॉसेक का फॉर्मूला होता है 1 अपॉन में साइन, ये पॉजिटिव होगा तो ये पूरा आंसर हमें पॉजिटिव मिलेगा। सेक का फॉर्मूला होता है 1 अपॉन में कॉस, कॉस में क्या देगा, पॉजिटिव आंसर देगा, तो इसलिए सेक भी हमारा पॉजिटिव। इसीलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारी वैल्यू हमारी क्या रहती है, पॉजिटिव की ही रहती है, ठीक है। वहीं पर हमारा अगर बात कर ली जाए सेकंड क्वाड्रेंट की, मैंने आपको क्या बताया, सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस हमारा नेगेटिव होगा, साइन हमारा पॉजिटिव होगा, कॉस नेगेटिव साइन पॉजिटिव होगा। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया, टेन का फॉर्मूला क्या होता है, साइन अपॉन में कॉस, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, पॉजिटिव में नेगेटिव का डिवाइड देंगे तो आंसर किस में आएगा, नेगेटिव में आएगा हमारा निकल के। अब यहाँ पर देखो कॉट का फॉर्मूला कितना होता है, कॉस अपॉन में साइन, कॉस हमारा नेगेटिव है, साइन हमारा पॉजिटिव है, तो नेगेटिव पॉजिटिव क्या आंसर देगा, नेगेटिव आंसर देगा, ठीक है। फिर वहीं पे बात की जाए कॉसेक की, कॉसेक का फॉर्मूला कितना होता है, 1 अपॉन में साइन, साइन हमारा पॉजिटिव का होता है, तो 1 में साइन का डिवाइड देंगे तो आंसर में क्या देगा, पॉजिटिव का देगा। वहीं पर अगर कॉस की बात कर ली जाए तो कितना होता है, 1 अपॉन में कॉस, ठीक है। अगर कॉस हमारा नेगेटिव में है तो अगर डिवाइड देंगे तो हमारा आंसर भी किस में आएगा, नेगेटिव में आएगा। इसीलिए सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा साइन एंड कॉसेक पॉजिटिव होता है, बाकी सारी वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है। मैंने क्या लिखा, अदर वैल्यू नेगेटिव। वहीं पर अगर थर्ड क्वाड्रेंट की बात की जाए तो यहाँ पे कॉस भी नेगेटिव है, साइन भी नेगेटिव, दोनों नेगेटिव वैल्यू हैं। टेन का फॉर्मूला होता है साइन अपॉन में कॉस, ठीक है, दोनों नेगेटिव है, नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल हुआ, आंसर हमारे किस में मिलेगा, पॉजिटिव में मिलेगा, ठीक है। वहीं पर कॉट का फॉर्मूला क्या होता है, 1 अपॉन में टेन, टेन हमारा पॉजिटिव में, तो कॉट का आंसर भी क्या होगा, पॉजिटिव में होगा। कॉसेक होता है 1 अपॉन में साइन, साइन हमारे किस में होगा, नेगेटिव में, तो कॉसेक की वैल्यू भी क्या आएगी हमारी, नेगेटिव में आएगी। वहीं पर अगर सेक की बात की जाए, सेक का फॉर्मूला 1 अपॉन में कॉस होता है, कॉस हमारा नेगेटिव में, ये तो ये भी हमें आंसर किस में देगा, नेगेटिव में देगा। फोर्थ क्वाड्रेंट में हमारा साइन भी नेगेटिव, कॉस भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये नेगेटिव है पॉजिटिव है, तो देखो टेन का फॉर्मूला साइन अपॉन में कॉस, ये नेगेटिव का ये पॉजिटिव का, नेगेटिव में पॉजिटिव का डिवाइड देंगे तो आंसर हमें नेगेटिव में मिलेगा। कॉट का फॉर्मूला कितना होता है, 1 अपॉन में 10 होता है, तो 10 हमारा नेगेटिव में है तो डिवाइड देंगे तो आंसर हमारा नेगेटिव में ही आएगा। सेक का फॉर्मूला कितना होता है, 1 अपॉन में कॉस होता है, तो 1 में कॉस का डिवाइड देंगे आंसर किस में आएगा, पॉजिटिव में ही आएगा। वहीं पर अगर कॉसेक का फॉर्मूला बात की जाए तो 1 अपॉन में साइन होता है, साइन किस में होता है, नेगेटिव में, तो हमें कॉसेक की वैल्यू नेगेटिव में मिलेगी। इसीलिए हमारे फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारी वैल्यू नेगेटिव होती है। तो इसी वजह से इनके क्वाड्रेंट के अंदर हमारी सारी वैल्यू फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होती है, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सेक होता है। बाकी सारे के सारे इसमें नेगेटिव, इसमें नेगेटिव, इसमें नेगेटिव और इसमें सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं। इस तरीके से ये हमारा वर्क करता है ऑल स्टूडेंट 10th class. ठीक है, इससे हम याद रख सकते हैं कि कौन कौन सी वैल्यू इसमें पॉजिटिव होती है, कौन कौन सी वैल्यू इसमें नेगेटिव होती है। तो स्टूडेंट अब हम डिस्कस करेंगे कॉस एक्स और साइन एक्स की जो वैल्यू होती है इनके बारे में थोड़ा और डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो ये हमारा कोई सर्कल है जिसकी रेडियस कितनी है, 1 यूनिट है। अब यहाँ पे हमने देखो ये एंगल बनाया कोई पॉजिटिव एक्स एक्सिस का एंटी क्लॉकवाइज, तो ये कॉस एक्स और साइन एक्स होगा, और एंटी क्लॉकवाइज बनाए तो ये हमारा कितना होगा, नेगेटिव का एक्स होगा, जो कितना होगा माइनस कॉस नेगेटिव का एक्स और साइन नेगेटिव का एक्स होगा। तो ये मैंने इन दोनों के कोऑर्डिनेट यहाँ पे डिफाइन कर दिए। तो हमारे ट्रायंगल AOC और ट्रायंगल BOC, ये दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, बिल्कुल सेम टू सेम एक जैसे होंगे, दोनों कॉन्ग्रुएंट है। कॉन्ग्रुएंट क्यों है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। देखो OA ये भी रेडियस है, OB ये भी रेडियस है, एक ही सर्कल रेडियस दोनों बराबर होती है, इस वजह से इक्वल होगा। OC दोनों में क्या आ रहा है, कॉमन पार्ट निकल के आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर दोनों के एंगल सेम है, पॉजिटिव नेगेटिव से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो साइड एंगल साइड से दोनों ट्रायंगल हमारे क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। अगर कॉन्ग्रुएंट है, अगर दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट, तो बाई CPCT दोनों पार्ट क्या होंगे, इक्वल होंगे। AC बराबर किसके होगा हमारा, BC के होगा। जितना हमारा AC है उतने हमारा कौन होगा, BC होगा। अगर हम इस ट्रायंगल की बात कर ली जाए तो ये हमारा कौन है, कॉस एक्स है, और ये हमारी कितनी वैल्यू है, साइन एक्स है, ठीक है। ये हमारी किसकी है, साइन एक्स की वैल्यू, और ये हमारी किसकी है, कॉस एक्स की वैल्यू है। अब ये देखो जो हमारा वाई एक्सिस होता है ये नेगेटिव वाला होता है, तो इसको हम नेगेटिव में शो कर दो कितना होगा, नेगेटिव का साइन एक्स होगा, ये वाला जो डिस्टेंस होगा। तो साइन एक्स और नेगेटिव का साइन एक्स ये दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के आपस में बराबर होंगे, ठीक है। माइनस का साइन एक्स और ये वाला जो कोऑर्डिनेट हमें क्या देता था, साइन नेगेटिव एक्स देता था, दोनों आपस में क्या होंगे, एक दूसरे के इक्वल होंगे। क्योंकि देखो ये जो डिस्टेंस है कॉस एक्स और साइन एक्स है, तो हमें कोऑर्डिनेट क्या मिला, कॉस एक्स और साइन एक्स मिला। अब वहीं पर इसकी बात कर ली जाए तो देखो ये हमारा कॉस एक्स है और ये हमारा माइनस का साइन एक्स है। अगर कोऑर्डिनेट की बात की जाए तो इसका कोऑर्डिनेट क्या होना चाहिए, कॉस एक्स होना चाहिए एक तो ये वाला, क्योंकि ये डिस्टेंस कितना है इसका कॉस एक्स है और ये डिस्टेंस कितना है इसका माइनस का साइन एक्स है। तो इसी वजह से हम माइनस के साइन एक्स को कंसीडर कर सकते हैं साइन नेगेटिव का एक्स, और कॉस एक्स को हम कंसीडर कर सकते हैं नेगेटिव का एक्स। देखो मैंने ये बात तो यहाँ लिखी है कि कॉस एक्स कॉस नेगेटिव का एक्स और कॉस एक्स दोनों आपस में एक दूसरे के क्या होंगे, इक्वल होंगे, और एंगल दोनों के इक्वल है ही हैं, ठीक है। इस वजह से हम कॉस नेगेटिव एक्स को कॉस एक्स कंसीडर कर सकते हैं और वहीं पर माइनस के साइन एक्स को साइन नेगेटिव एक्स कंसीडर कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही।
उम्मीद करता हूँ आपको जितना मैंने पढ़ा उतना समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।